नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dinesh k vohra। स्वागत है आपका इस बहुत स्पेशल कार्यक्रम के अंदर। दोस्तों, अडानी को जो बहुत सारी जमीनें और प्रोजेक्ट्स दिए हैं, जो आपने अभी तक भारत में देखा है वो सिर्फ एक ट्रेलर है, सिर्फ एक ट्रेलर है। अब भारत की 140 करोड़ जनता का सारा पैसा जो बैंकों में पड़ा हुआ है, उसे अब बैंकों में मुफ्त में रखने की योजना बन गई है। यानी कि अब आपको इसके ऊपर कोई इंटरेस्ट या कोई ब्याज नहीं दिया जाएगा। आपको सुनकर हैरानी होगी कि ये प्रोजेक्ट बिल्कुल तैयार है। ये प्रोजेक्ट की तैयारी सबसे पहले चल रही थी और ये कई वर्षों से इसकी तैयारी है कि कैसे करके 140 करोड़ लोगों की दौलत को छीन लिया जाए और उसके बदले में उन्हें एक पैसे का भी ब्याज ना दिया जाए। जैसे कि ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड में, अमेरिका में, ब्रिटेन में जब लोग वहां बैंक में पैसा रखते हैं तो उनको कितना इंटरेस्ट मिलता होगा? जैसे कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर कितना इंटरेस्ट मिलता है? 0.5%, 1%, 0.25%, 0.75%, बस। ये वेस्टर्न नेशंस की बैंकिंग प्रणाली की खास बात है कि वो लोगों से पैसा तो लेते हैं लेकिन उसके बदले में कुछ देते नहीं है। लेकिन हर सेवा जो वो आपको देते हैं, पासबुक इशू करना, क्रेडिट कार्ड इशू करना, चेकबुक इशू करना, या आपके जो भी ट्रांजैक्शंस होते हैं उसके ऊपर चार्जेस ले लेते हैं वो। और ये चार्जेस इतने ज्यादा हो जाते हैं कि जो आपको मंथली या जो क्वार्टरली जो थोड़ा सा नॉमिनल वहां पर आधे परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है वो भी माइनस में चला जाता है, वो भी उसमें से कट जाता है, बल्कि उससे ज्यादा। तो आप पाएंगे अगर सपोज करो आपने ऑस्ट्रेलिया के अंदर हजार डॉलर जमा, जमा किए तो एक साल बाद आप पाएंगे वो हजार के हजार डॉलर हैं, या हो सकता है वो नौ सौ नब्बे डॉलर हो जाए। ये, ये वेस्टर्न थ्योरी है। इस वेस्टर्न थ्योरी के अंदर आपका पैसा मुफ्त में लिया जाता है और आगे जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनको पैसा 2%, 3%, 4% पे दिया जाता है। बैंकों को सारा का सारा मुनाफा है क्योंकि उनको मुफ्त में पैसा मिलता है। उनको जो कॉस्ट देनी है वो कॉस्ट भी अपना एक्सपेंडिचर निकाल के, ये लेजर, अ, एम, एम, क्या कहते हैं, अकाउंट मेंटेनेंस एक्सपेंडिचर है, ये लेजर अकाउंट, जैसे कि आपके यहाँ करंट अकाउंट होता है इंडिया में, करंट अकाउंट यानी कि जो बिजनेस अकाउंट होता है, आपने नोट किया होगा कि करंट अकाउंट के अंदर एक पैसे का भी ब्याज नहीं दिया जाता इंडिया में। यानी कि आपके उसे 25 लाख पड़े हों, 50 लाख पड़े हों, 25 करोड़ पड़े हों, 50 करोड़ पड़े हों, पांच हजार करोड़ पड़े हों, वो आपको एक पैसा भी करंट अकाउंट में नहीं देते हैं। तो अब मोदी की सबसे बड़ी चाल यह है कि कैसे भी करके सेविंग्स अकाउंट को भी करंट अकाउंट में चेंज कर दिया जाए। यानी कि जितना पैसा आप सेविंग्स में डालते हो, आपकी तनख्वाह आती है या आप सेविंग करके पैसा डालते हो, या उसमें थोड़ा बहुत आप तीन चार पांच परसेंट के ऊपर आपको आप क्या कहते हैं एफडी के अंदर आप डाल देते हो, साढ़े चार परसेंट मिल जाता है, चार परसेंट मिलता है, पांच साढ़े पांच, अब वो आपको ना दिया जाए। इसका मतलब ये हुआ कि कैसी चाल चली गई है जिसके अंदर ये कहा गया है कि भारत के अंदर जो बैंकों के जो इंटरेस्ट हैं वो दरअसल इन्फ्लेशन से कम होते हैं। यानी कि महंगाई की दर अगर साढ़े छह परसेंट है तो, तो आपको फिर उसके बाद जो इंटरेस्ट दिया जाता है वो इन्फ्लेशन के रेट से कम दिया जाता है। एक्चुअली इन्फ्लेशन के रेट का मतलब क्या होता है कि अगर आपके पास सौ रुपए हैं तो अगर आपके सौ रुपए ही रहने चाहिए अगले साल भी एक साल के बाद, और इन्फ्लेशन छह परसेंट है, यानी कि हमारी महंगाई छह परसेंट है, तो उसका मतलब अगर सौ रुपए के सौ रुपए रहने चाहिए तो बेसिकली वो एक सौ छह होने चाहिए। एक सौ छह होने का मतलब है कि महंगाई के अंदर जो बढ़ोतरी हुई है तो मेरे एक पैसे, मेरे में एक पैसे की भी बढ़ोतरी नहीं हुई है, तो एक सौ छह होना चाहिए। लेकिन भारत के अंदर जो बैंकों में इंटरेस्ट दिया जाता है वो तीन परसेंट के हिसाब से दिया जाता है सेविंग्स के अंदर, और चार, साढ़े चार, पांच परसेंट एफडी में दिया जाता है। यानी कि उस हाल में भी आप अगर इन्फ्लेशन को देखें तो आपका नुकसान हो रहा है। तो इक्वेशन एक ही, अगर आपने सौ रुपए डाले हैं तो अगर आपको तीन परसेंट सेविंग्स या पांच परसेंट एफडी मिल रहा है तो ये बेसिकली आपका सौ रुपए का घट के अट्ठानवे सत्तानवे रुपए हो जाता है। हर साल नुकसान सहते हैं। बैंक इस बात का फायदा उठाते हैं, सरकार इस बात का फायदा उठाती है। अब ये कहते हैं कि हम जो सेविंग्स अकाउंट है वो भी एक तरह से करंट अकाउंट हो जाएंगे। एक सौ चालीस करोड़ का जो पैसा हम लेंगे बैंकों के अंदर उसके ऊपर कोई ब्याज नहीं दिया जाएगा। अगर बहुत ज्यादा ब्याज दिया जाएगा सेविंग्स के ऊपर तो वो शून्य से लेके एक परसेंट के बीच हो सकता है, जैसे ऑस्ट्रेलिया और बाकी कई और आ, क्या कहते हैं देशों में होता है, जिसमें शून्य दशमलव दो पांच परसेंट, एक परसेंट, शून्य दशमलव सात पांच परसेंट, शून्य दशमलव पांच परसेंट या मैक्सिमम एक परसेंट आपको सेविंग्स पे पैसा दिया जाएगा। जो एफडी है, एफडी जो होती है वो आपको एक परसेंट और तीन परसेंट के बीच में दिया जाएगा, यानी कि ये एफडी वन परसेंट पे, ये एफडी डेढ़ परसेंट पे, ये एफडी दो परसेंट पे, ये एफडी तीन परसेंट पे, यहां आके आपका काम सारा रुक जाएगा। और ये कहा जा रहा है अब कि बैंक के इंटरेस्ट रेट का महंगाई से कोई ताल्लुक नहीं है। अभी तक भारत में जो बैंक रेट का ताल्लुक होता है, जो रेपो रेट होता है, वो इन्फ्लेशन पे चलता है, महंगाई पे चलता है। लेकिन अब सबसे पहले भारत के इकोनॉमिक एडवाइजर से थ्योरी कहलवाई गई इकोनॉमिक सर्वे के अंदर कि बैंक रेट का इन्फ्लेशन से क्या ताल्लुक है।
यानी कि बैंक जो है आठ नौ परसेंट दस परसेंट के ऊपर ब्याज पे आपको पैसे क्यों दें, वो दो तीन परसेंट पे क्यों नहीं दे सकते? इसका मतलब अगर आपको दो तीन परसेंट पे अगर ब्याज पे पैसा देना है या चार परसेंट पे देना है, जैसे ऑस्ट्रेलिया में भी दिया जाता है, कई और वेस्टर्न नेशंस में दिया जाता है, इसका मतलब आपका पैसा जीरो परसेंट पे आना चाहिए या वन परसेंट पे आना चाहिए या आधे परसेंट पे आना चाहिए। अब वो कह रहे हैं कि जो सब्जी वाला खाने की चीजों का जो इन्फ्लेशन है, फूड इन्फ्लेशन है, फ्यूल इन्फ्लेशन, उसका बाकी कोर इन्फ्लेशन से क्या ताल्लुक है, तो उसको वहां से हटा दो। ये अब सारी स्कीम ऑफ थिंग्स है। पहले इसकी शुरुआत जो हमारे नागेश्वरन है, इकोनॉमिक सर्वे के जो हमारे एडवाइजर्स हैं, उन्होंने दिया। उसके बाद ये एडवाइस पीयूष गोयल ने दिया पिछले हफ्ते, पिछले हफ्ते थोड़े दिन पहले दिया। और फिर उसके थोड़े दिन बाद ये एडवाइस आती है निर्मला सीतारमन से कि हिंदुस्तान में ब्याज दर बहुत ज्यादा है, बोरोइंग कॉस्ट बहुत ज्यादा है, उसका इन्फ्लेशन से या सब्जियों की महंगाई से या खाने पीने की महंगाई से उसका ताल्लुक क्या है, बैकग्राउंड बनाई जा रही है। आपको मैं अपने इस हिंदुस्तान की सबसे बड़ी रॉबरी का जो प्रोजेक्ट है, सबसे बड़ी लूट का जो प्रोजेक्ट है, उसको मैं लेके आ रहा हूं कि how to rob 140 crore people, take the money, not to give anything back to them. ये इससे बड़ा प्रोजेक्ट हिंदुस्तान में आज तक बना नहीं था। अब biggest manipulation of Modi regime, objective of Modi government, take away every penny people have in their pockets by various means. Modi चाहते हैं कि आपका सारा पैसा जो है वो बैंक में रहे, आप अपने घर में नहीं रख सकते। पैसा घर में रखोगे तो मैं घोषित कर दूंगा कि ये अपराध है। अगर आपके घर में बीस हजार रुपए से भी ऊपर मिले या तीस हजार से भी ऊपर मिले तो आपके ऊपर ना केवल जुर्माना हो सकता है बल्कि सजा भी हो सकती है। ये प्रावधान भी आ जाएंगे, आप देख लीजिएगा कि आप घर में कैश नहीं रख सकते हैं। कहां रखोगे पैसा? तो आपको बैंक में रखना पड़ेगा, रखिएगा। इसका मतलब बैंक में जाओगे, बैंक को पैसा मिलेगा फ्री के अंदर, जीरो परसेंट पे, जीरो पॉइंट फाइव परसेंट पे। आपको क्या मिलेगा? बाबा जी का ठुल्लू। तो your money will be taken free but but given to the so called industrialist at nominal price so that they can get benefited. अब इसके लिए जनधन अकाउंट पैदा किए गए। जनधन अकाउंट के अंदर गरीब का पैसा भी आ जाए, यानी कि किसी का पैसा नहीं बचना चाहिए भाई। जो आदमी दो सौ रुपए की दिहाड़ी कमाता है उसका पैसा भी उसके अंदर आए, वो भी नहीं बचना चाहिए, किसी को नहीं छोड़ना। जो सब्जी बेच रहा है सड़क के ऊपर, खिलौने बेच रहा है, कोई और चीज बेच रहा है, झाड़ू बेच रहा है, सबके ऊपर झाड़ू मार दो, किसी का पैसा बाहर नहीं रहना चाहिए। भले उसके पास पचास का नोट हो, लेकिन वो पचास का नोट बैंक में आके जमा करे और उससे पैसे ले लो सर्विसेज देने के, लेकिन उसको पैसा दो मत उसके बदले में। अब इसका मतलब हुआ कि reroute people's money in banks at no nominal interest, यानी कि लोगों की मनी को मजबूर करो कि वो बैंक में जमा करें।
लेकिन उनको दो कुछ मत, बिल्कुल कुछ नहीं देना है। Reduce the saving rates to zero और one percent, between zero and one percent के बीच में, और एफडी रेट्स को एक परसेंट और तीन परसेंट के बीच में लेके आना है, क्योंकि आज के बाद जब जो नई स्कीम आएगी उसमें जो ये सारा जो रेपो रेट होंगे वो कोर इन्फ्लेशन के ऊपर डिपेंड करेंगे। उस कोर इन्फ्लेशन यानी कि वो सारे इन्फ्लेशन, वो सारी महँगाई जो खाने पीने की चीजों को और पेट्रोल डीजल को छोड़ के है, वो महँगाई है, और वो तो बढ़ती रही है, वो तो माइनस में भी चली जाती है कई बार, एक परसेंट है, डेढ़ परसेंट है, दो परसेंट है, तो वो तो महँगाई है ही नहीं। तो महँगाई सारी तो खाने पीने की चीजों की है, पेट्रोल डीजल की है, उसको अलग कर दो। वही निर्मला सीतारमन भी कह रही है, पीयूष गोयल भी कह रहे हैं कि भाई खाने पीने की चीजों के पेट्रोल डीजल की कीमत का कोर इन्फ्लेशन से, कोर महँगाई से क्या ताल्लुक है, उसका बैंक के इंटरेस्ट से क्या ताल्लुक है। अब इसका मतलब क्या हुआ कि पैसा किसको देना है? पैसा देना है अमीर को, अमीर को कम कीमत पे। अभी अमीर को पैसा मिल रहा है सात आठ परसेंट पे, नौ परसेंट पे, तो उसे तीन परसेंट पे देना है, उसे चार परसेंट पे देना है। इसका मतलब यह हुआ कि उनको फ्री में पैसा मिल रहा है देखा जाए तो। तो ये देश किसके लिए है? ये देश उन 140 अमीरों के लिए है जो 140 करोड़ लोगों से पैसा लेके आपको भिखारी बनाकर रखेंगे। तो entire money should land in the hands of just few people. Give loan to industries at around three percent, not around nine और टेन परसेंट, ताकि उनकी दौलत बढ़े और आप बैठ के चने भी ना खा पाए। अब this is the greatest fraud and manipulation of the century by Modi government. इससे बड़ा फ्रॉड आपने नहीं देखा होगा कि आपके पैसे बैंक में रखवाए जाएँगे वेस्टर्न टर्म के ऊपर, जैसे ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका वगैरह में होते हैं, और वहाँ पर आपको कुछ नहीं दिया जाएगा, बल्कि उसमें जो 0.5% इंटरेस्ट होगा वो भी खर्चों के नाम पे कि maintaining of your account, maintaining of your cheque book, maintaining of passbook, maintaining of your ledger, उसके पैसे काट लेंगे और आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। ये किसने कहा है? पीयूष गोयल ने भी ये कह दिया, इकोनॉमिक एडवाइजर ने कह दिया, निर्मला सीतारमन ने कह दिया कि भाई बैंक के इंटरेस्ट का महँगाई से कोई ताल्लुक ही नहीं है। अगर कोई ताल्लुक ही नहीं है तो फिर इस देश के अंदर लोगों को बैंकों में पैसा जमा क्यों कराना चाहिए? फिर इसका मतलब अब इसका मतलब ये निकलता है कि मैनिपुलेट इंटरेस्ट रेट कैलकुलेशन, यानी कि इंटरेस्ट रेट की जो कैलकुलेशन है उसको मैनिपुलेट किया जाए। इसको सीपीआई यानी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और होलसेल प्राइस इंडेक्स के जो हमारे इंडेक्सेस हैं उससे डी लिंक कर दिया जाए, उसको तोड़ दिया जाए, और रेपो रेट को सिर्फ कोर इन्फ्लेशन के ऊपर जो मुश्किल से दो परसेंट है, एक परसेंट है, उसके ऊपर निर्धारित कर दिया जाए। और हमेशा जो बैंक इंटरेस्ट होते हैं वो इन्फ्लेशन से कम होते हैं, जैसे कि अभी इन्फ्लेशन छह परसेंट है, साढ़े छह परसेंट है, लेकिन हमारा सेविंग्स का जो रेट है वो तीन परसेंट है, आधा है। जो एफडी है वो चार से पांच परसेंट है, वो भी उससे कम है। इसका मतलब हम माइनस में जा रहे हैं।
छह परसेंट अगर हमारा इन्फ्लेशन है और पांच परसेंट इंटरेस्ट है, तीन परसेंट इंटरेस्ट है, इसका मतलब हम इतना भी पैसा नहीं जोड़ पा रहे कि जो छह परसेंट की महंगाई है हम उसको भी कवर कर पाए। हम क्या है, हम लॉस में जा रहे हैं, अभी भी लॉस में है, और बाद में इतना लॉस में होगा कि सरकार को फ्री में पैसा मिलेगा। तो delinking the government from inflation, government कहेगी मेरा इन्फ्लेशन महंगाई से कोई लेना देना नहीं, ये मेरे सिलेबस में नहीं है। इन्फ्लेशन को रोकना, उसको कंटेन करना सरकार का कोई काम नहीं है, ये आरबीआई का काम है। आरबीआई से पूछो। Inflation control is not the job of government. Don't ask the question to government about high inflation. महंगाई के बारे में सरकार से आप सवाल मत पूछिएगा। ये targeting food inflation with rates is flawed theory, ये गोयल कह रहे हैं, पीयूष गोयल। बनिए है ना, बनिया क्या करेगा? बनिया आपकी जेब से पैसा निकालेगा। आप कहेंगे कई बनिए बड़े नाराज हो जाएंगे इससे। भैया नाराज होते तो हो जाए, बनियों ने कब मार खाई है? ये नया बनिया जो सरकारी बनिया है, मोदी का बनिया, ये चाहता है कि लोगों की जेब से पैसे निकाल लिए जाए। इसने भी यही थ्योरी कही। क्या कही? Food inflation has nothing whatsoever to do with the managing inflation, यानी कि टोटल महंगाई से फूड इन्फ्लेशन का क्या ताल्लुक है? That's a demand supply situation, यानी कि अगर चीजें खाने पीने की उन महंगाई बढ़ती है, उसका महंगाई से क्या ताल्लुक है? वो तो डिमांड सप्लाई की बात है। ज्यादा सप्लाई आएगी सस्ता हो जाएगा, कम सप्लाई आएगी महंगा होगा, हमें उससे क्या करना? फिर कहते हैं I think it's time that policy makers, यानी कि RBI and regulators, come to a considered view of whether food inflation should be at all part of decision making for inflation और इंटरेस्ट रेट, यानी कि बैंक के जो इंटरेस्ट रेट्स है उसका इन्फ्लेशन से, महंगाई से कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। गरीबों को लूटने के लिए क्या-क्या धंधे हैं। और अब निर्मला सीतारमन ने भी कह दिया, She also emphasized on delinking of bank interest rate from CPI and bring it to the core inflation. एक बहुत बड़ा षड्यंत्र भारत के लोगों को लूटने का नरेंद्र मोदी ने स्टार्ट किया है और ये सारे उसके एक्टर्स हैं। अब कोर इन्फ्लेशन तो हमेशा दो परसेंट के आसपास है, इसका मतलब है कि आरबीआई का जो रेपो रेट होगा तीन परसेंट होगा। अभी रेपो रेट कितना है? साढ़े छह परसेंट है। तो साढ़े छह का परसेंट मतलब हुआ कि बैंक जो आपको लोन देंगे वो साढ़े छह परसेंट से ऊपर देंगे। अब आरबीआई दो परसेंट के कोर इन्फ्लेशन पे रेपो रेट को तीन परसेंट पे सेट कर सकता है। इसका मतलब आपको साढ़े तीन परसेंट पे ब्याज के ऊपर लोन मिल सकता है, चाहे वो इंडस्ट्री के लिए हो या किसी और चीज के लिए हो। क्या बात है सर, गरीबों के पैसे लेकर आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट या zero point five percent interest आपके सेविंग्स के ऊपर दिया जाएगा। Based on the repo rate set, bank savings rate at zero और one percent and FDs at around one to three percent. ये होने जा रहा है, तैयार रहिएगा। मैं आपको बताऊं।
It's how the people's money will remain with the banks at no cost. It will increase banks' profitability. Thus, banks will provide business house loans at 3 to 5% of interest rate. आपको क्या मिलेगा साहब, आप बताइएगा। आपका पैसा 0% पे ले लिया जाएगा, उसके बाद भी पैसे काट लिए जाएँगे कि पासबुक के पैसे, चेकबुक के पैसे, अकाउंट मेंटेनेंस के पैसे। आपका अकाउंट बिल्कुल वैसे हो जाएगा जैसे करंट अकाउंट होता है। करंट अकाउंट में कोई ब्याज नहीं दिया जाता है, आपके जितने मर्जी पैसे वहाँ पर पड़े रहें। जैसे कि सिचुएशन अभी देख लीजिए, इन्फ्लेशन साढ़े छह परसेंट है, रेपो रेट साढ़े छह परसेंट है इस टाइम, यानी कि साढ़े छह परसेंट से नीचे देखा जाए तो ब्याज का रेट नहीं होना चाहिए, लेकिन देने का, लोन देने का रेट हमेशा इससे ऊपर होगा। लेकिन साढ़े छह परसेंट के रेपो रेट पर इन्फ्लेशन साढ़े छह परसेंट है, उसके ऊपर बैंक का सेविंग्स रेट आज भी तीन परसेंट है, यानी कि आप तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट का लॉस खा रहे हो हर साल। एफडी का रेट तीन से पांच परसेंट है, यहाँ भी लॉस खा रहे हो। ये सारे रेट जो है आप पाएँगे इन्फ्लेशन रेट से डाउन है, यानी कि रेपो रेट जो है इन्फ्लेशन के बराबर रख के बैंक वालों ने अपने जो आपसे पैसे लेने हैं, जो देने हैं आपको, वो हमेशा उससे कम रखे हैं। It means the most bank interest rates are below inflation and bank repo rate. Thus, you get negative returns on your money in the banks. If inflation shown at 3%, then all bank rates should be shown as below the repo rate of 3% and grand plan to loot 140 crore people to pay 140 people. और क्या सुनना बाकी है सर? यानी कि it's a mega project of manipulation and fraud by Modi government to convert your all savings accounts and FD accounts into the current accounts, ताकि हम आपको कोई भी ब्याज नहीं देंगे इसके ऊपर। आपको पैसा रखना रखो, नहीं रखना मत रखो, पर आपको मजबूर कर दिया जाएगा कि आप कहीं और पैसा नहीं रख सकते हो, आपका पैसा बैंक में रखना पड़ेगा और बैंक में आपको मैं ब्याज नहीं दूँगा। इसका मतलब ये हुआ कि मैं पैसा आपसे गुंडागर्दी करके छीन लूँगा, डे लाइट रॉबरी करके छीन लूँगा और आप कुछ नहीं कर पाओगे। मैं आपको कुछ देने वाला नहीं हूँ, बल्कि आप सौ रुपए जमा कराओगे, ब्याज की तो छोड़ो, मैं बाकी चार्जेस के नाम पे उसमें से भी दो रुपए काट लूँगा और आपको अट्ठानवे रुपए अगले साल दे दूँगा, आपको जो करना है कर लो। इसे क्या कहोगे आप? इसे कहते हैं अंडरवर्ल्ड और माफिया की सरकार, इसे कहते हैं गुंडागर्दी, इसे कहते हैं एक किस्म से आतंकवाद। मैं इसे कहूँगा इकोनॉमिक आतंकवाद या आर्थिक आतंकवाद। भारत में एक आर्थिक आतंकवाद की शुरुआत हुई है, जहाँ पे आम लोगों को अब बिल्कुल कुछ नहीं दिया जाएगा, लेकिन फोर्स किया जाएगा कि आपके पैसे बैंक में रखो, नहीं रखोगे तो मैं छीन के ले जाऊँगा। आपके घर में अगर बीस, तीस, पचास हजार भी कैश मिल गया मुझे तो मैं आपको जेल में डाल दूँगा। कैश मिल गया आपके घर में तो मैं आपको जेल में डाल दूँगा। आप जेल में जाइए, पाँच साल की सजा आपको मिलेगी अगर आपके घर में कैश मिल गया मुझे तो। हम उम्मीद करते हैं कि आप कैश नहीं रखेंगे घर में एक पैसा भी। That is the entire theory.
अभी भी आपको लगता है कि एक मैं आपको सपना दिखा रहा हूं या गलत इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, तो आप लगातार वो सारे स्टेटमेंट जो इकोनॉमिक एडवाइजर के, पीयूष गोयल के और निर्मला सीतारमन के पिछले एक महीने में आया है, उसको चेक करके देखिए, तो आपको पता लगेगा कि आप किस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। आपके सेविंग्स के जो बैंक अकाउंट्स बाकी जो हैं उसको करंट अकाउंट में कन्वर्ट करने की बात कर रहे हैं लोग। बाकी आपकी भलाई आपके हाथ है, और फिर भी आपको लगता है कि सरकार आपका भला करने जा रही है, तो हो सकता है उसके बाद पांच किलो के बजाय आपको सात किलो अनाज दे दे, लेकिन आप समझ नहीं पाएंगे कि आपको भूखा नंगा भिखारी बना के छोड़ेगा मोदी। यार ये ये मोदी सरकार आपको भिखारी बना के छोड़ेगी, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कह सकता। बाकी खुदा ही बचाए इस मुल्क को अब, और मैं क्या कहूं। शुक्रिया आपका बहुत बहुत। फीडबैक दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, छोटी छोटी आर्थिक मदद कर सकते हैं, उसके लिए नीचे हमने यूपीआई नंबर और बैंक अकाउंट नंबर दिए हैं। किसी एक को चुनकर छोटी सी मदद करके अच्छी पत्रकारिता को बचा सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।